Hello student, welcome to the learnfly. Student, आज हम डिस्कस करने वाले हैं Equilateral Triangle के बारे में। Equilateral Triangle को हिंदी में कहते हैं इसको क्या? समबाहु त्रिभुज। क्या कहते हैं इसको? समबाहु त्रिभुज। Equilateral Triangle को हिंदी में कहते हैं इसको समबाहु त्रिभुज। Equilateral Triangle क्या होता है देखिए, Equilateral Triangle का मतलब क्या है, हर एक साइड इक्वल होगा। मतलब Triangle में टोटल कितना साइड होता है आपका? Three side, side one side two side three. Equilateral triangle का मतलब क्या है आपका, मतलब Triangle में तीनों साइड क्या आपका इक्वल होगा, मतलब तीनों साइड आपका बराबर होगा। ठीक है, अगर आप मान ले कि ए बी क्या होगा, साइड ए होगा, ठीक है, इसको अगर मान ले हम ए होगा ये, ठीक है, तो क्या होगा आपका, बी सी भी ए होगा और ए सी भी होगा, इस साइड भी ए होगा, ठीक है, और इस साइड भी ए होगा, और बी से सी तक भी आपका क्या होगा, आपका ए भी ए होगा। ठीक है, मतलब Equilateral Triangle में क्या आपका तीनों साइड इक्वल होगा। ठीक है, और Equilateral Triangle में और एक चीज क्या आपका ए डी क्या होगा, ए डी होता है आपका हाइट होता है, क्या होगा, हाइट, ए डी हाइट। ठीक है, हम लोग Triangle में देखे थे टोटल थ्री साइड होता है, Triangle में देखे थे हाइट निकलने के लिए क्या होता है। ठीक है, और Equilateral Triangle में टोटल कितना थ्री साइड होता है और थ्री साइड क्या इक्वल होगा। ठीक है, अगर Equilateral Triangle के आप फॉर्मूला के बारे में बात करें हम, तो इसमें आपका जो एरिया निकालने का जो फॉर्मूला बनेगा, area of equilateral triangle क्या होगा आपका, रूट थ्री डिवाइडेड बाई फोर। ठीक है, root three divided for four into side का Square. ठीक है, मतलब क्या होगा, जब एरिया निकालने का है Equilateral Triangle का, तो हम लोग फॉर्मूला क्या यूज करेंगे, रूट थ्री बटा फोर इंटू साइड Square. अगर हम साइड को ए मान लें तब कह सकते हैं root three divided by four into A square. अगर हम साइड को ए मान लें तब मेरा फॉर्मूला क्या होगा आपका, root three divided by four into A square. ठीक है, सेम चीज अगर हम लोगों का हाइट निकालने को बोल दे कि हाइट ऑफ Equilateral Triangle का अगर हाइट निकालने बोले तो हम लोगों का फॉर्मूला यूज होगा क्या होगा, root three divided by two into side. ठीक है, root three divided by two into side. अगर हम लोगों को Equilateral Triangle में अगर हाइट निकालने कहेगा तो क्या होगा, वह root three divided by two, root three divided by two into side. अगर साइड को हम ए मान लें तो इसका जो ये होगा क्या आपका, रूट थ्री बटा टू इंटू ए। ठीक, क्या होगा आपका ए। अगर हम हाइट देख लिए, एरिया देख लिए, अगर हम Perimeter देखें, Perimeter ऑफ Equilateral Triangle का फॉर्मूला क्या होगा आपका, थ्री इंटू वन साइड, मतलब three into one side, three से किसको मल्टीप्लाई करना है आपका एक साइड। हम लोग को पता है Equilateral Triangle में क्या होगा आपका, तीनों साइड इक्वल होगा, इसलिए क्या होगा आपका side one side two side three.
आप डायरेक्टली कह सकते हैं कि तीनों साइड को अगर ऐड कर देंगे तो हम लोग का Perimeter of equilateral triangle का आ जाएगा, ठीक है। डायरेक्टली हम कह सकते हैं थ्री इंटू वन साइड, अगर एक साइड हम ए मान लें तो क्या होगा आपका थ्री इंटू ए, क्या होगा थ्री इंटू ए। अगर ए हम मान लें एक साइड का ए है, मतलब पूरा साइड क्या है ए, अगर मान लें तो थ्री इंटू ए होगा। मतलब Perimeter निकालने क्या होता है कि आपका तीनों साइड को ऐड कर देंगे तो हम लोग का Perimeter आ जाएगा, क्या होगा Perimeter of equilateral triangle, ठीक है। और साइड ऑफ Equilateral Triangle, अगर हम लोग को साइड फाइंड फाइंड करने बोले तो इसका जो हम लोग फॉर्मूला यूज होगा क्या होगा, रूट के अंदर under root four into area divided by root three, मतलब फोर बाई रूट थ्री जहाँ पे है आपका और इंटू एरिया, मतलब four into area divided by root three, क्या होगा आपका साइड। अगर एरिया दिया रहे और हम लोगों को साइड अगर फाइंड करने बोल दे तब क्या होगा हम लोगों का ई फॉर्मूला यूज होगा, क्या होगा आपका four into area divided by root three, ठीक है। जब कब यूज होगा ये फॉर्मूला, जब हम लोगों का गिवन दिया रहेगा, एरिया दिया रहेगा और बोलेगा साइड क्या होगा, तब हम लोग ये फॉर्मूला यूज कर सकते हैं, ठीक है। अगर मान ले कि हम लोग का हाइट दिया हुआ है, कह सकते हैं दूसरा टाइप का होगा, क्या होगा, मान लेगा हमका हाइट दिया हुआ है, एरिया नहीं दिया हुआ है, सिर्फ हाइट दिया हुआ है, तब हम लोगों का क्या फॉर्मूला बनेगा। अगर मान लीजिए कि Equilateral Triangle में हाइट दिया हुआ है और पूछे हम लोग को साइड क्या होगा, ठीक है, तब हम लोग कह सकते हैं साइड इक्वल टू और एक फॉर्मूला क्या बनेगा कि two by root three into height, क्या फॉर्मूला बनेगा आपका two by root three into height, जिसको हाइट में शॉर्ट में किस क्या कह सकते हैं कि आपका हाइट का मतलब क्या होगा एच, ठीक है। मतलब अगर मान लीजिए कि जब अगर एरिया दिया रहेगा तब हम लोग का अगर साइड पूछे तब हम लोग ई फॉर्मूला यूज कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर मान लीजिए कि एरिया नहीं दिया हुआ है क्वेश्चन में, सिर्फ क्या हाइट दिया हुआ है, हाइट दिया हुआ है और हम लोग का क्या साइड निकालने बोल दे, तब हम लोग का क्या बनेगा फॉर्मूला, क्या बनेगा two by root three into height. इसका जो फॉर्मूला बनेगा क्या आपका two by root three into height. आशा करता हूँ आप लोग को समझ में आ गया है पांचों फॉर्मूला, ठीक है। Area of equilateral triangle मतलब क्या है, Equilateral Triangle का क्षेत्रफल निकालें, तब हम लोग का फॉर्मूला क्या यूज होगा root three divided four into side का Square, मतलब ठीक है। अगर हाइट ऑफ Equilateral Triangle मतलब ऊंचाई अगर पूछे, अगर वो बोले कि Equilateral Triangle का ऊंचाई निकालो, तब क्या होगा फॉर्मूला क्या बनेगा root three divided by two into side, ठीक है। अगर Perimeter of equilateral triangle मतलब Equilateral Triangle का परिमाप परिमाप निकाले, मतलब परिमिति निकाले तब बोलेगा, तो हम लोग का फॉर्मूला क्या बनेगा, थ्री इंटू वन साइड, ठीक है, मतलब तीन के साथ एक साइड का जितना आएगा उसको याद मल्टीप्लाई कर देंगे तो हम लोगों का क्या Perimeter ऑफ Equilateral Triangle आ जाएगा, ठीक है। अगर साइड ऑफ इक्विलेटरल पूछे कि अगर मान लीजिए एरिया गिवन दिया हुआ है और क्या है आपका साइड पूछे, तो हम लोग का फॉर्मूला क्या बनेगा, four into area divide root के अंदर क्या होगा, four into area divided by root three, ठीक है। अगर मान ली अगर फिर अगर मान लीजिए कि एरिया नहीं दिया हुआ है, सिर्फ का हाइट दिया हुआ है और पूछे कि साइड का फॉर्मूला क्या होगा, तो साइड का और एक तो दूसरा फॉर्मूला क्या होगा आपका, two by root three into height, ठीक है। तो टोटल कितना 5 फार्मूला है Equilateral Triangle में, टोटल 5 फार्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिए। ये हमेशा क्या होगा आपका जरूरत पड़ता है, जब भी क्वेश्चन को कभी Equilateral Triangle का सॉल्व करने की जरूरत पड़े तब फॉर्मूला को हम यूज करके उसका क्वेश्चन का आंसर निकाल सकते हैं, ठीक है। आशा करता हूँ आप लोगों को Equilateral Triangle समझ में आ गया है, ठीक है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल में फर्स्ट टाइम विजिट किए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.